आज हम बना रहे है चिकन चीज कॉछन कबाप यह शायद आपने बहुत कम जगा खाये होगे पर आप बनाओ आप अपने घर पर इजी ली विदाउट ओवन एंड विदाउट ग्रिल यह बहुत ही टेस्टी लगता है अंदर से इसमें चीजी बहार आता है तो चलो हम यह चिक एक तरई करना ताकि हमारा चीज अच्छी तरह से अंदर बैथ सके यह देखिए ऐसा चाहिए हमें आर देखिए ऐसा ही कट करना है हमें हमें है चीज ले लिया है दो चीज का क्यूब बना लिया है अब इसमें दालेगे अधरक लसुन का एक चम्मच पेस्ट फिर हम नमक दालेगी हाफ चम्मच अब अपने अकॉर्डिंग दालो नमक हम इसे कमी स्पाइसी रखेगे चीज कभी फ्लेवर इसमें चाहिए इसे लिए कम स्पाइसी रखेगे अब अमने एक चम्मच धनिया पाउडर दाल दिया है और हाफ चम्मच अब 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 गरम मसाला दालेगे हाफ चम्मच अब इन सब को अच्छी तरह से मिला लेगे मसालो में चिकन में मसाले को अच्छी तरह से लगा लीजिए आप हमें क्ते सबस्केर गीड़ा से अब में क्याहिता है जैसे मैंने बताया था इसे थी साप साप ने कट किया था इसे अब जाणाइब एक एक पीस को हमें इस तरह से ओपन करके इसके अंधर हमें चीज रखना है यह देखिए हम रखते जाएगी देखिए igual इसे कोटन कपप कहते है यह देखिए मिड़न में चीज और ग्रीयचे लिए Career अगर जाकिम अब जब आप आपको ग्रिल किया वा या फिर ओविन में बना हुआ ही मिलेगा बठा मुझा बहुत आसानी से इसे घर पर बनाएगे यह देखिए हमने कम उयल लिया है अब चिकन को अब धीरे धीरे इसमें डालते जाएगे यह देखिए दीरे धीरे करके हमें इस तरह से डालना है इसे चिकन को अध्यान रखो थोड़ा सा चीज भार नहीं आना चाहिए इसलिए हमें एक साइड से अच्छी तरह से कुक करना है फिर धीरे से हम दूसरे साइड पल्टेगे से थोड़ा-थोड़ा करके हम चिकन को दालेगे एक साथ सब नहीं दाल देगे क्योंकि हमारा चीज भार नहीं आना चाहिए और फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है आपने लावा केक तो खाया होगा यह हमारा कॉटन कबाब वैसा ही है पर इसमें से निकलता है चीज और यह है स्पाइसी नो मैटर वाट यह देखिया भलके हातों से इसे धीरे-धीरे करके हमारा चीज नहीं निकलना चीह बार कि दियान से पालटना है यह यह देखिए चीजम मेट हो चुका है इसके अंदर एक को रहा है दुसरी साइब से इसे अच्छी तरह करेंगे अभी ढख के कारें 부분이 टीकर करेंगे तकि शीम से चिकन दोनों साइब से बहुत अच्छी तरहा कि यह देखिए हमने सारे के सारे भी पल्टा लिया है आपको रेसिपी बहुत अच्छी लेगी आप इसे जरू ट्राइक कीजिए अगर पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब करो शेयर करो और बेल बटन दबाना ना बुलना न्यू रेसिपी के लिए यह द